गुजरात के जुनागड में कावसा की बीमारी का पहला मामला सामने आ चुका है हालाकि इस बीमारी के मामले बहुत कम ही देखने को मिलते हैं लेकिन इस साल जुनागड के गिर सोमनाद के तलाला गाओं की 6 साल की बच्ची में इस अगंभीर बीमारी के लक्षन को आए गए है इस इलाके में इस तरह का ये पहला मामला बताय जा रहा है बच्ची को फिलहाल इलाज के लिए जुनागड के सिविल अस्पताल में भरती करा गया जहां डॉक्टर उसका इलाज कर रहे है आए जानते हैं आखिर क्या होता है कावसा की बीमारी और ये कितनी खतरनाक है कावसा की बीमारी शरी की ब्लड वेसल से जुड़ी एक मेडिकल कंडीशन है इस कंडीशन में ब्लड वेसल की दीवारों में सूजन आ जाती है ये सूजन हार्ट तक रत पहुँचाने वाली दमनियों को कमजोर कर देती है अगर इस्तती गंभीर हो जाए तो पेशन्ट को हार्ट पेलियर और हार्ट अटेक तक हो सकता है कावसा की रोग को म्यूको प्यॉटियस लिम्प नोड सिंड्रोम भी कहते हैं वैसे ये बहुत ही दूरलब मानी गई है कावसा की डिजीज के लक्षणों में तेज बुखार स्किन पर रैशज आखे लाल होना जीब लाल होना हाथों में सूजन गले में सूजन जैसे लक्षण पिखाई देते हैं कावसा की रोग संक्रामक नहीं है यानि ये एक व्यक्ति से दूसरे में नहीं फैलता अक्सर ये बीमारी अपने आपी ठीक हो जाती है लेकिन अगर इसके लक्षण गंबीर हो तो ये हाट पर बुरा असर डालती है फिलहाल इस वीडियो में इतना ही वीडियो को लाइक और शेयर करें साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें